हेलो अब में स्टार्ट करते हैं पार्ट सेकेंड चेप्टर फाइफ और गनाइजिंग का पार्ट सेकेंड है और इस पार्ट में लोग पढ़ेंगे और गनाइजिंटनल स्टॉक्चोड आई तरह की हमारे स्टॉक्चर हमारे ऋब सन के अंदर होते हैं पहला functional structure और दूसरा होता है divisional structure एक किक करके हम लोग इसके बारें पढ़ेंगे तब तक बने रहिए और वीडियो को लास्त तक जरूर देखिएगा बात करते हम लोग functional structure की तो grouping of jobs of similar nature under world department similar nature के जितने भी job होते हैं वो जितने भी group of similar nature के job है वो one department के अंदर आएंगे उसको बोलेंगे functional structure एक तरफ से मैं आप लोग को बता दूँ कि जो भी company या organization single product बनाती है जैसे कि cosmetic बना रही है तो सिर्फ cosmetic बना रही है वहाँ पर आप functional structure अपना सकते हैं वहाँ पर follow कर सकता है उस organization जहाँ पर single product बना जाते हैं जो group of work एक department के under में आ जाया है group of same nature of job एक department के under में आ जाया है जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले हमारे होते हैं managing director उसके under में हमारे जो जो चीज़े आती है तो क्या आती है ज्यान दीजिए production department जितने भी production से related चीज़े होती है हो हमारे production department के अंदर आती है यानि group of work next हमारा है divisional structure देखिए अगर हमारा कोई organization एक से अधिक product बनाता है यानि line of product बनाता है उस organization के लिए हमारा जो होता है divisional structure शुट यह बोलता है जैसे यहां पर हम लोग देख लें इसका meaning when jobs related to one product are grouped under one department जितने भी हमारे दखिए one जो product है ना one product के जितने भी group of purchase department product department marketing department and finance department वो एक department के अंदर में आएंगे यानि जितने भी line of product हम बनाएंगे वो सब के functions हमारे एक group of department में आएंगे देखते हैं कैस तरह से आते हैं जैसे कि मालीजी हमारी company है और एक से अधिक product बना रही है जैसे कि cosmetic बना रही है, garments बना रही है और footwear बना रही है तीन product हमारा एक similar एक company बना रहा है उन तीनों के लिए अपना एक अलग-अलग क्या करेगी functional department open करेगी देखिए क्या है यहाँ पे product cosmetic के लिए भी product department बनाएगी, purchase department बनाएगी, finance department बनाएगी और marketing department बनाएगी, देखिए यहाँ पे बात है कि जितने भी हमारे product होंगे, उन सारे product के लिए आपको individually अलग-अलग functional department create करने होंगे जैसे कि मैंने यहाँ बताया, garments के लिए भी आपको purchase department, product department, finance department और marketing department आपको रखना होगा next है इसमें food wear, food wear के लिए भी आप जितने भी line of product बनाएगी, उन सारे line of product के लिए आपको अलग से functional structure create करना होगा, यह थोड़ा सा costly होता है, हमारे organization के लिए लेकिन आपको एक करना पड़ेगा, किसले करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप सारे product के लिए एक ही product department create कर देते हैं, तो possible नहीं है कि सारे product का production एक ही hub के नीचे हो जाए, या एक ही machine के उपर हो जाए, तो हमें हर एक product के लिए अलग-अलग department create करना ही पड़ेगा, तब जाकर हमारा suitable और smoothly हमारा work हो पएगा, तो हमारा यह था functional और divisional instruction, इसके merit, demerit यानि advantages और disadvantages भी आते हैं, तो आप उसको पढ़ लीचेगा, जो नहीं समझ में आगा, comment कर लीचेगा, क्योंकि वो बहुत ज़दा important नहीं है, मुझे नह थोड़ा सा पढ़ लें, तो बहुत इजिए और उसको आप लोग easily कर लेंगे, thank you, धन्यवाद